हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma आ गया हूँ DSMS के सीरीज का अगला लेक्चर लेकर के। अभी तक मैं आप लोगों को पूरे DSMS के जितने भी लेक्चर दे चुका हूँ उसमें रिवेट जॉइंट और वेल्डिंग जॉइंट दोनों के बारे में कंप्लीट बातें मैं समझा चुका हूँ। और आज का जो टॉपिक मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये संभव नहीं हो पाता उन दोनों चैप्टर्स के बिना, ठीक है। तो प्लीज़ उन दोनों चैप्टर्स को पहले कवर कीजिए, उसके बाद यहाँ आइएगा, क्योंकि उनका एप्लीकेशन यहाँ पर मिलेगा आपको, ठीक है। और मैं आज आप लोगों को इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने जा रहा हूँ किस चैप्टर का, Tension मेंबर का, ठीक है। Tension मेंबर, यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें, शुरू तो मैं Tension मेंबर करने जा रहा हूँ, लेकिन इंट्रोडक्शन में मैं Compression मेंबर के और Tension मेंबर का एक छोटा सा कंपेयर आपको समझाऊंगा, जो कि बहुत ज़्यादा, उस बारीकी को अगर आपने समझ लिया तो अक्सर जो एग्जाम में जा करके आप लोगों के साथ गलती क्या होती है कि न्यूमेरिकल देखते हैं, समझ में नहीं आता है किस चैप्टर का है, और इस चैप्टर भूल जाते हैं आप, आप भूल जाते हैं फॉर्मूले को, आप भूल जाते हैं कि इसके साथ मुझे करना क्या है। अगर ये दोनों चीज़ें आपने बारीकी से समझ ली, बहुत बेसिक बात है, तो फिर समझिए कि दोनों में मेन मुद्दा आपने खत्म कर लिया। और एक बार आपको रास्ता सही पकड़ना, एक होता है ना चूज करना, अगर आप चूज कर लिए कि सही सही इस न्यूमेरिकल के साथ करना क्या है, तो फिर आप कर लोगे उसको। तो पहले ये समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि दोनों टाइप के मेंबर में डिफरेंस क्या है। बहुत ज़्यादा नाम से तो क्लियर है, एक Tension मेंबर है, एक Compression मेंबर है। Tension member is the member which is use to bear a tensile type of load, ठीक है ना। कोई Tension मेंबर ऐसा है, मतलब ऐसा मेंबर होता है जो प्रयोग किया जाता है टेंसाइल स्ट्रेस को झेलने के लिए, ठीक है। अब Tension मेंबर के रूप में बेसिकली सबसे ज्यादा एक तो डायरेक्ट Tension मेंबर आप यूज कर सकते हैं, दूसरा सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाने वाला मेंबर Tension के रूप में क्या है, टाई है। टाई का मतलब क्या होता है, एक चीज जान लीजिए, हमेशा कभी भी आप जो वर्कशॉप वगैरह की छतें वगैरह बनती है ना, तो छतें हमेशा देखिए ऐसे मान लीजिए कॉलम है इस टाइप से दोनों तरफ, यहाँ पे अगर स्पैन काफी ज्यादा है, सपोज एल जो है वो काफी ज्यादा है, लाइक 10 12 15 मीटर इस टाइप से है, तो उस पर आप आरसीसी की छत नहीं डाल सकते हैं। आरसीसी की छत डालने से दिक्कत ये होती है, एक तो बहुत भारी हो जाएगा पूरा, ठीक है। आरसीसी का फायदा भी है कि आप छत के ऊपर घूम सकते हैं, ठीक है, लेकिन काफी भारी होने की वजह से उस पर हाई बेंडिंग मोमेंट काम करने लगेगा फिर। लेकिन इस छत का फायदा क्या है टाई वाले का, टाई का मतलब जो आप इसके साथ ऐसे जोड़ करके ट्रस बना देते हैं, ट्रस बना देते हैं और ट्रस के ऊपर परलिन लगा करके, देखिए Tension मेंबर आप पढ़ेंगे, Compression मेंबर आपको ड्राइंग बनाने के लिए भी आता है कई बार ट्रस का, वो मैं लास्ट में बताऊंगा आपको। आपके एग्जाम में कई खाली डायग्राम पर एग्जाम आता है कि आप ट्रस का ड्राइंग बना के उसके मेंबर्स के, उसके पार्ट्स को समझाइए, ये सब भी मैं आपको समझाऊंगा। फिलहाल ये समझिए कि परलिन वगैरह ला के आप चादर, इस पर ये हो जाता है कि जो ये लगा था ना, अब उस पर मोमेंट नहीं आएगा, बल्कि उस पर आने लगता है Tension, और एक चीज जान लीजिए कि टेंसाइल स्ट्रेस पर लंबाई का कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब एल काफी ज्यादा है तो मोमेंट क्या होगा, W L square by eight काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन अगर यही बात की जाए इसके साथ कि यहाँ से यहाँ तक कितना भी लंबा हो जाए, कैंची यानी टाई का रूप में अगर आप ट्रस का यूज करना है इस टाइप से, तो ट्रस कितना भी लंबा हो जाए इसके में टेंसाइल स्ट्रेस है, तो टेंसाइल स्ट्रेस के केस में मोमेंट नहीं बढ़ता है, वो केवल डिपेंड करता है किस पर, लोड पर, कि कितना लोड से वो खींचा जा रहा है। तो ये जान लीजिए, ये जो लाइट वेट रूफ्स होती हैं, जो छतें हल्की बनानी होती हैं और हमें चाहते हैं कि बहुत बड़े बड़े स्पैन पर भी छत बन जाए, तो हम आरसीसी का ना यूज करके स्टील की ट्रसेस का यूज करके बनाते हैं, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं लंबे स्पैन के लिए विशेष तौर पे, ठीक है। अब एक चीज पर ध्यान दीजिएगा कि टाई का आपने यहाँ पर देख लिया कि टाई विशेष रूप से Tension मेंबर के रूप में यूज किया जाता है। अब मैं आपसे कुछ विशेष बात करना चाहूंगा, आपसे खुद से सवाल पूछ रहा हूं, जरा ध्यान सोच के बताइएगा। एक हमने बोला, अच्छा Compression मेंबर अगर होता तो उसके रूप में भी कई चीजें हैं, लेकिन Compression मेंबर में बेसिकली तो कॉलम है, कॉलम है, स्ट्रट है, और उसके अलावा जो ज्यादा कम हम लोग पढ़ते हैं बूम है। बूम का मतलब क्या होता है, या फिर जिब है, ये सब किस में आ जाएंगे, ये सब Compression. ये क्रेन में जो गाड़ियां होती हैं ना, जो फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी होती है या कई सारी जिसमें उठाने के लिए तो लीवर जो लगा रहता है उसमें बूम और जिब लगे होते हैं, ठीक है। तो हमको इसके बारे में पढ़ना नहीं है, मतलब जानना है कि ये Compression मेंबर में आते हैं। कॉलम स्ट्रट तो आप पहले से ही जानते हैं कि आते हैं, टाई आपने समझ गया कि Tension मेंबर में आते हैं। अब एक चीज को ध्यान समझिएगा बहुत ध्यान से कि दोनों विशेष, मैं एक सिंपल सा एक मेंबर ले रहा हूं, एक मेंबर कैसा भी हो सकता है, एक चपटी पत्ती होगी उस पर Tension लगेगा तो वो Tension मेंबर हो गई, और अगर उस पर Compression लगेगा तो Compression मेंबर हो गई, ठीक है। अब एक चीज हमारा यहाँ से विशेष कि मैं अगर सपोज करिए यही एक मेंबर है, ठीक है, ये जो डस्टर हमने ले रखा है वही एक मेंबर है, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, कुछ एक होल कर दिया, एक और होल, एक और होल, कई सारे होल लाइन से कर दिए। सपोज कीले धसा करके, जैसे रिवेट में हमने किया था, कीले धसा करके हमने कई सारे होल इसमें कर दिए, ठीक है। होल करने के बाद कीले उसी में रिवेट सपोज करिए धंसे हुए हैं, समझ गए कि या दूसरा डस्टर ले आकर इसमें हमने धंसा दिया, दोनों को रिवेटिंग कर दी बेसिकली, ये समझिए। तो क्या जब अब इसको खींचेंगे हम तो ये जिस जगह पर कई सारे होल हुए हैं वहां से टूटने का चांस बनेगा कि नहीं बनेगा, बात समझ में आ रहा है ना। तो देखिए दोनों ही, पहली चीज को विशेष ध्यान रखिएगा कि दोनों में ही अगर हम पूछें कि एक Tension मेंबर का स्ट्रेंथ क्या होगा और एक Compression मेंबर का, तो दोनों का ही जो स्ट्रेंथ होता है वो होता है एरिया इनटू स्ट्रेस, ठीक है। अब यहां पर एरिया कौन सा होगा, इसका एरिया कौन सा होगा, इसका एरिया कौन सा होगा, टेंसल वाला एरिया और टेंसाइल स्ट्रेस, यानी यहाँ पर तो फिक्स है, ये सिग्मा एफ टी कर लीजिए। देखिए कई बार सिंबल की बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे आगे जो बुक्स में आप जाएंगे हायर स्टडी करेंगे तो सिंबल अलग यूज किया गया, और डिप्लोमा की बुक से मैं जो आप लोग को कोशिश करता हूँ वही सिंबल यूज करूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो कई बार एक बार आ, कई सारा शायद मैंने नॉमिनल डायमीटर की जगह ग्रॉस डाया का सिंबल डी लिख दिया था, तो डी नहीं, नॉमिनल डाया का ही जो पिच होता है वो 2.5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डायमीटर होता है, ये पर ध्यान दीजिए। डी लिख दिया था मैंने, वैसे मैंने नॉमिनल डायमीटर को फाइव से दिखाया था, तो आप फाइव लीजिएगा, डी मत लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली डी फाइव को दिमाग से निकालिए, आप ये दिमाग में रखिए कि pitch should never be less than 2.5 times of nominal diameter, nominal diameter से होता है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर हम लोग सिग्मा एटी यूज करते हैं, लेकिन आपके बुक में ज्यादातर एफ टी का यूज किया गया है, ठीक है। तो आप लोग एफ टी का ही समझिए। स्ट्रेस एफ टी इसमें काम करेगा, और इसमें जो Compression स्ट्रेस है, Compression, उसको हम लोग सिग्मा एसी से दिखाएंगे, ठीक है ना। एफ टी से भी दिखा, सिग्मा एसी से दिखाएंगे यहाँ पर, या एफ सी से दिखाएंगे, दोनों चीजें हो सकती हैं, लेकिन थोड़ा सा अंतर। अब सिग्मा एसी और एफ टी, सपोज करिए कि इसका भी स्ट्रेंथ अगर हम लोग निकालें तो स्ट्रेंथ क्या होगा, तो कहेंगे एरिया, एरिया और इंटू हमने इसमें भी क्या कर दिया, स्ट्रेस। तो आप एक चीज जान लीजिए, एक चीज समझ लीजिए ध्यान से कि ये Tension मेंबर की स्ट्रेंथ है और ये इस Compression मेंबर की स्ट्रेंथ है। अब एक, एक चीज समझिए यहाँ पे कि अगर स्ट्रेस एफ टी है तो एफ टी कितना होता है, और इसमें स्ट्रेस अगर एफ एस है या सिग्मा एसी है तो सिग्मा एसी क्या होता है। एक चीज बहुत विशेष तरीके का अंतर है यहीं पर स्ट्रेंथ में ही। मैंने बोला अभी अभी कि अगर आपका कोई यही है, इसको हम लोग ऐसे खींचना शुरू करें, खींचना शुरू करें, तो क्या ऐसा होगा कि इसकी लंबाई अगर ज्यादा रहे तो इसकी क्षमता घट जाएगी? अगर ये खूब लंबा होता और लंबा होता तो खींचने में तो चाहे छोटे वाले को खींच के तोड़ें चाहे बड़े वाले को, बराबर होता। लेकिन अगर Compression की बात और लंबाई खूब बढ़ा देते और फिर द, इसको दबा के तोड़ रहे हैं, फिर लंबा वाले को दबा के तोड़ रहे हैं, तो देख रहे हैं जब लंबाई बढ़ रही है, लंबाई जब बढ़ रही है तो Tension में तो कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, लेकिन Compression में प्रभाव पड़ रहा है। मतलब हमेशा ध्यान रखिएगा, Tension मेंबर में Tension मेंबर की लंबाई का कोई असर नहीं पड़ता है। ध्यान से, Tension मेंबर में मेंबर चाहे छोटा हो चाहे खूब लंबा हो, उसकी लंबाई का, और यहाँ लंबाई का अर्थ आप जानते हैं लंबा होने की वजह से, क्यों, अगर लंबा होने के साथ साथ वो चौड़ा भी होता जाए, तब तो असर नहीं पड़ेगा। यानी कुल मिला के लंबाई और चौड़ाई से कुछ याद आ रहा है, सोम में पढ़ा होगा आपने स्लेंडरनेस रेशियो, ठीक है। स्लेंडरनेस रेशियो क्या है आप जानते होंगे कि लंबाई और उसकी न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या यानी मिनिमम रेडियस ऑफ जायरेशन का जो रेशियो होता है उसको स्लेंडरनेस रेशियो कहते हैं। तो देखिए बस सिंपल सी बात है कि स्लेंडरनेस रेशियो आपने कॉलम में पढ़ा होगा, कॉलम स्ट्रेट अगर आप सोम पढ़ चुके हैं या आरसीसी पढ़ चुके हो तो जानते होंगे कि लॉन्ग कॉलम की स्ट्रेंथ कम होती है। आपने आरसीसी पढ़ा होगा, शॉर्ट कॉलम लॉन्ग कॉलम, तो शॉर्ट कॉलम की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, लॉन्ग कॉलम की स्ट्रेंथ कम हो जाती है, क्योंकि वो लंबाई में होने की वजह से बकल करके फेल होने का चांस रहता है उसके, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात बताइए, तो क्या Tension मेंबर में कभी भी स्ट्रेंथ यानी उसका जो ये टेंसाइल स्ट्रेस है उसमें कोई कमी होगी? नहीं, वो एफ टी जो है ना वो point six F Y fix रहता है, ये फिक्स रहता है इसमें पॉइंट सिक्स एफ वाई। क्यों फिक्स रहता है ध्यान दीजिएगा, क्यों एफ टी, अच्छा जनरली एफ वाई का वैल्यू 250, तो यहाँ एफ टी का वैल्यू कितना हो जाएगा zero point six into two fifty, तो वैल्यू कितना हो जाएगा आपका बताइए यहाँ पे, तो आ जाएगा F T is equal to one fifty newton per square M M. आपने एक चीज समझ लिया कि जब भी एफ टी का वैल्यू लेंगे तो 150 न्यूटन पर स्क्वायर एम लेंगे। हालांकि बहुत मोटे मोटे प्लेट के लिए ये वैल्यू कम हो जाती है थोड़ी सी, जैसे ये 250 की जगह 240 230 हो जाता है अगर प्लेट की मोटाई ज्यादा हो। लेकिन आपके डिप्लोमा के एग्जाम में आपको एफ टी की वैल्यू 150 लेनी है। क्यों 150 फिक्स हुआ? क्योंकि चाहे कॉलम चाहे टाई मेंबर छोटा हो चाहे बड़ा हो, उस पर उसके तनाव से कोई असर, जब कंप्रेस करते ना तब छोटा होता तो ज्यादा झेलता और बड़ा होता तो कम झेलता। इसका अर्थ है इसका स्ट्रेस बदलता है। अगर देखा जाए काफी छोटा Compression मेंबर रहे तो उसका स्ट्रेस भी वही आएगा जितना Tension में। स्टील के अंदर एक गुण है, वो जितना Compression में मजबूत होती है उतना ही Tension में मजबूत होती है। लेकिन अगर लंबाई आप बढ़ाने लगे, लंबाई बढ़ाने लगे तो ये जान लीजिएगा निश्चित तौर पे मैं बता रहा हूं कि उसकी स्ट्रेंथ लेने की शक्ति घट जाएगी। जैसे ही 150 ले रहा तो ये भी 150 लेता, लेकिन लंबा होने लगेगा ना तो फिर ये 140, 130, 120, 100, ये इसका घटने लगेगा लगातार। इस चीज का ध्यान रखिएगा कि लगातार घटेगा। कब घटेगा? जब इसका लंबाई बढ़ने लगेगा, यानी इसका स्लेंडरनेस रेशियो क्या होगा, बढ़ने लगेगा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, धीरे धीरे स्ट्रेस लेने की क्षमता इसकी घटने लगेगी। यानी एक चीज समझ में आया कि Tension मेंबर में स्ट्रेस लेने की क्षमता कांस्टेंट रहती है, जबकि Compression मेंबर में स्ट्रेस लेने की क्षमता घटती या बढ़ती रहती है स्लेंडरनेस रेशियो के अनुसार। मतलब इसमें ये फिक्स है और ये क्या है, वेरिएबल है, ये एक तरह का वेरिएबल है। ये फिक्स है स्ट्रेस, Tension मेंबर में स्ट्रेस फिक्स है और ये क्या है, वेरिएबल है। अब बात कर लेते हैं दूसरे टर्म एरिया की। एरिया को आप समझ लीजिएगा इसी तरीके से।
एरिया जो इस तरीके से आपका लगा हुआ है, सपोज मैंने कहा कि Tension मेंबर में जब आप रिवेट से होल करेंगे और आप खींचेंगे तो बताइए इसका नेट एरिया कम हो जाएगा कि नहीं? कम क्यों हो जाएगा? देखिए जितना ही होल बढ़ता जाएगा खींचने पर वो उतना ही कटने का चांस उसका ज्यादा हो जाएगा वहीं से। लेकिन सोचिए अगर इसी पर हम होल किए हैं और Compression दे रहे हैं तो क्या Compression की वजह से इसमें जो रिवेट लगे हुए हैं वो उन पर लोड जाके तो क्या वो कमजोर करेंगे? नहीं। क्यों? क्योंकि भैया देखो अगर आप उसके बीच में होल करके उसके अंदर रिवेट डाल दिए और दबा रहे हो तो रिवेट पर भी क्या आएगा, दबाव ही आएगा, और रिवेट भी उसी आयरन या उसी स्टील का बना है जिसका वो मेंबर बना है। तो कहने का मतलब अगर होल किया जाए मेंबर में और उस पर दबाव लगाया जाए तो उसके स्ट्रेंथ में कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन खिंचाव में दिक्कत आएगी। मतलब जब भी रिवेट वगैरह से हम लोग जोड़ते हैं तो Tension में एरिया में प्रॉब्लम आती है, एरिया में प्रॉब्लम में आती है क्योंकि इसका हम लोग लेते हैं नेट एरिया। नेट एरिया का मतलब होता है कि पूरे एरिया में से रिवेट जितना कटा उसको हटाना पड़ता है। अभी पीछे आप क्या किए थे, रिवेट में प्लेट का चौड़ाई बी था, बी में से आपने एनडी माइनस कर दिया था, मतलब number of rivets multiplied by dia of rivet को आपने माइनस कर दिया था। क्यों? क्योंकि आप जानते थे प्लेट में होल हुए हैं तो वहां से प्लेट कमजोर हुई है, कट के निकल जाएगी। तो हमेशा देखिए जब टेन, अच्छा ये Tension में ही होता है, जब आप खींचेंगे तो एरिया उसका कम हो जाता है अक्सर करके। जब रिवेटिंग की जाए तो एरिया जो एक्चुअल है उसके कम हो जाता है, जिसको नेट एरिया, यानी इसमें स्ट्रेस तो फिक्स है लेकिन अगर होल होगा तो एरिया वेरी कर रहा है, एरिया फिक्स नहीं है। लेकिन Compression में बताइए कितना भी होल करें एरिया फिक्स है, एरिया फिक्स है, यानी इसमें एक खास बात क्या होगी, एरिया तो फिक्स है और एरिया जो लिया जाएगा वो ग्रॉस एरिया लिया जाएगा। ग्रॉस एरिया मतलब जितना एरिया है बी इंटू टी या फिर जितना एरिया जिस मेंबर का है पूरा ले लेंगे, उसमें कोई एरिया में कटौती नहीं की जाएगी। तो आपने समझ लिया बहुत बेसिक तरीके से कि Tension मेंबर में एरिया वेरिएबल स्ट्रेस फिक्स और इसमें एरिया फिक्स है और स्ट्रेस क्या है, वेरिएबल है। बात समझ में आ गई दोनों में विशेष अंतर। तो जब भी न्यूमेरिकल देखे कि Tension मेंबर का है तो स्ट्रेस भूल जाइए, स्ट्रेस में आपको कुछ नहीं करना है, क्या निकालना है, एरिया। और सारी कहानी इसी की है। Tension मेंबर में जितना भी टॉपिक, थोड़ा लंबा लेक्चर जाएगा Tension मेंबर का क्योंकि कई टाइप के प्रॉब्लम इसमें आते हैं, सब उसमें दिक्कत बस यही आएगी कि सबका आपको एरिया निकालना रहेगा। एरिया में प्रॉब्लम होती है, एंगल रहता है, उसमें जोड़ जाड़ के आपने नट बोल्ट लगा दिया, रिवेट लगा दिया, तो उससे एरिया घटता है और घटने में अजीब सी बातें होंगी, कई कई सिद्धांत सामने आएंगे। तो कुल मिला के जो खिलवाड़ होगा वो किसके साथ होगा, Tension मेंबर में एरिया के साथ, और इसमें जितना खिलवाड़ होगा वो किसके साथ होगा, स्ट्रेस के साथ। ये तो फिक्स हो जाएगा, इसको निकालने में आपको समस्या आएगी, इसी पे न्यूमेरिकल बनेगा। इसमें ये तो फिक्स हो जाएगा, इसको निकालने में प्रॉब्लम आएगी और इसमें आपको बवाल खड़ा हो जाएगा। I hope चीजें आपको समझ में आ रही होंगी कि Tension मेंबर और Compression मेंबर में बेसिक अंतर क्या है।
और अब हम लोग बात करते हैं कि अगर हम लोग इन, अच्छा इसको तो ये पूरा चैप्टर अलग है, पढ़ेंगे हम लोग, अभी शुरुआत तो हमको इसको करना है, लेकिन दोनों से रिलेटेड फिर कुछ कॉमन बातें हैं, देखिएगा क्या है, देखिएगा वो चीजें क्या है। कुछ चीजें अलग से आपको लिखने के लिए आ जाती हैं कि थ्योरी के फॉर्म में, ठीक है, थ्योरी के फॉर्म में क्या चीजें आती हैं जरा ध्यान दीजिएगा। एक चीज आती है कि गसेट प्लेट क्या है। आप बताइए गसेट प्लेट के बारे में आपको नहीं बताया हूं, गसेट प्लेट के बारे में मैंने बताया है कि एक कनेक्टिंग प्लेट होती है, कनेक्टिंग प्लेट होती है जिस पर कई सारे मेंबर आपस में आके, जैसे अगर एक ट्रस है इस तरीके से, एक ट्रस इस तरीके से है ऐसे, और इस ये कहीं रखी गई है इस तरीके से किसी दीवार पे, ठीक है, इस तरीके से रखी गई है, और ट्रस का एक्सिस ये वाला ऐसे जा रहा है, ये वाला ऐसे जा रहा है, तो दीवार पर रिएक्शन ऐसे आ रहा है, तो ये आपस में दोनों जुड़ी रहें उसके लिए हम लोग यहाँ पर गसेट प्लेट का यूज करते हैं, ठीक है, गसेट प्लेट का यूज करके इनको आपस में हम लोग जोड़ देते हैं। अब ये वो प्लेट होती है जो कई मेंबर इस पर आके जुड़ते हैं, बस सारे मेंबर का जो लाइन ऑफ एक्शन होता है फोर्स का वो एक ही जगह पर इंटरसेक्ट करना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये एक ही जगह पर इंटरसेक्ट करना चाहिए ऐसे, तो गसेट प्लेट हो गई। अब एक बात बताइए, कई बार Tension मेंबर बनाने के लिए ना हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जैसे मार्केट में जाएंगे तो आपको कैसा मिलेगा, या तो आप मार्केट से एंगल ले आएंगे इस टाइप से, या तो आप मार्केट से क्या लाएंगे, I section लाएंगे कोई इस टाइप से, या तो आप मार्केट से जाके चैनल सेक्शन ले आएंगे इस टाइप से। लेकिन एक ही मेंबर से कोई चीज बन जाए जरूरी तो नहीं है, हो सकता है दो I section को आपस में जोड़ा जाए। जैसे अगर आपको बनाना है तो एक I section है, एक और I section ऐसे ले आए, एक और I section यहाँ से ले आए और इनको आपस में ऐसे ऊपर एक प्लेट लगाए, ऊपर एक प्लेट लगाए, आपस में मिला के जोड़ दिया। अब एक साथ इन पर लोड लगेगा तो ये पूरा एक बिल्टअप सेक्शन के रूप में काम करेंगे। बिल्टअप का मतलब ऐसा सेक्शन जो एक या कई मेंबर को आपस में जोड़कर बनाया गया हो, बिल्ट अप सेक्शन से इसको बनाया गया। तो बिल्टअप सेक्शन कौन से सेक्शन होते हैं जिनसे जोड़ करके मेंबर्स को बनाया जाता है। अब एक चीज यहीं पर और हम लोग समझ लेंगे कि बिल्टअप सेक्शन जब बनाए जाते हैं तो सपोज करिए ये गसेट प्लेट ही है, गसेट प्लेट में ये टाई ऐसे आगे गया हुआ है। अब गसेट प्लेट के दूसरे तरफ भी अगर कोई मेंबर जोड़, जैसे टाई गई है तो टाई में एक एंगल लगा, दूसरे तरफ एक और एंगल लगा है, तो वो एंगल और इस एंगल में क्या अंतर होगा, तो समझिएगा अंतर तो दोनों एक साथ टाई का कर रहे हैं, लेकिन कई बार इसके साथ में गसेट प्लेट के साथ में जब कोई मेंबर जुड़ा, जैसे सपोज करिए ये गसेट प्लेट है, इसको हम लोग साइड से देख रहे हैं, तो एक एंगल इसके इस तरफ जुड़ा हुआ है ऐसे ऐसे, दूसरा एंगल इसमें इस साइड से जुड़ा हुआ है ऐसे, ठीक है, दोनों को जोड़ दिया और ये आपके बीच में गसेट प्लेट है। अब इन एंगल्स को अगर आप समझिए तो ऐसे जाएंगे कि नहीं जाएंगे पीछे, सपोज करिए ये एंगल इस टाइप से जा रहा है और ये एंगल यहाँ से ऐसे जा रहा है, ऐसे जाएगा, दोनों एंगल यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ऐसे जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं ऐसे।
ऐसे जा रहा है एंगल। तो एंगल जब आपस में इस तरीके से जा रहे हैं तो ये अगर इनकी पीठ चिपकी हुई कि नहीं आपस में, पीठ का मतलब ये देखिए इसका ये बैक हो गया, इसका ये बैक हो गया, जब ये आपस में ऐसे आगे ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, तो अगर इनमें ऐसे रिवेट लगा के ऐसे जोड़ दिया जाए इनको दोनों तरफ से, तो ये दोनों आपस में गसेट प्लेट में जुड़ गए। लेकिन आगे गसेट प्लेट तो यहीं तक है ना, आगे जब जाएँगे तो एक ठीक इसके पीछे रहेगा और पीछे वाले को फिर जगह जगह पर आपस में क्या करना पड़ता है, जोड़ना पड़ता है, जगह जगह पर आपस में जोड़ना पड़ता है। मतलब एक गया पीछे दूसरा गया। अब मान लीजिए ये गसेट प्लेट है ऐसे, ठीक है, इसमें से एक इधर से निकला आगे, एक इधर से, तो आगे जाके तो दोनों के बीच में एक गैप बन रहा है ना, दोनों कुछ दूरी पे जा रहे हैं, तो दूरी मेंटेन रहे और मान लीजिए लोड लगने पे दोनों अगल बगल अलग हटने लगे, तो उनको बीच बीच में आपस में कनेक्ट करने के लिए कुछ रिवेट लगाए जाते हैं और उन रिवेटों को हम लोग कहते हैं टैकिंग रिवेट्स। तो टैकिंग रिवेट्स क्या करते हैं, ये मेंबर्स को आपसी दूरी बनाकर फिट रखने के काम आते हैं कि ये मेंबर एक साथ मिलकर के एक यूनिट के रूप में काम करें, अलग-अलग ना काम करने लगे, एक ही यूनिट के रूप में काम करने लगे, इसलिए टैकिंग रिवेट्स का यूज किया जाता है। तो टैकिंग रिवेट्स क्या है, जब एक गसेट प्लेट के एक तरफ दोनों तरफ मेंबर्स को जोड़ा जाता है तो उनको आगे बढ़ा के जहां पर गसेट प्लेट नहीं रहती है उनको आपस में कनेक्ट रखने के लिए जो रिवेट्स यूज किए जाते हैं उनको हम लोग टैकिंग रिवेट्स कहते हैं। समझ में आ रही चीजें? अब एक चीज देखिएगा कि टैकिंग रिवेट्स के साथ साथ इनके बीच में कभी-कभी ब्लॉक्स, छोटे-छोटे ब्लॉक्स का मतलब दोनों ऐसे जा रहे हैं तो दोनों के बीच में छोटे-छोटे लोहे के ब्लॉक लगा के तब टैकिंग की जाती है, ताकि रिवेट को अगर हम जोड़ रहे हैं तो उनके बीच में गैप कौन मेंटेन करेगा। रिवेट को आप मान लीजिए दोनों तरफ से पीटें तो दोनों आपस में चिपकने लगे, उनके बीच में गसेट प्लेट की मोटाई के बराबर कोई ब्लॉक रख दीजिए, उसमें रिवेट लगाइए, फिर ब्लॉक रखिए, जगह जगह पे ब्लॉक रखिए और रिवेट लगाइए, तो उन ब्लॉक्स को हम लोग क्या कहते हैं, सेपरेटर बोलते हैं। सेपरेटर मतलब वो सेपरेट रखते हैं किसको, दोनों मेंबर्स को। मतलब एक मेंबर जा रहा है और दूसरा गसेट प्लेट में यहाँ किनारे पर जुड़ गए। अब ये टाई यहाँ पे तो गसेट प्लेट में जुड़ी है, दूसरे सिरे पर जाके फिर गसेट प्लेट में जुड़ेगी, लेकिन बीच बीच में बड़े बड़े स्पैन पर बीच बीच में दोनों के बीच में सेपरेटर लगा करके टैकिंग रिवेट लगा दिए जाते हैं। तो गसेट प्लेट समझ में आ गया। टैकिंग रिवेट और सेपरेटर क्यों यूज किए जाते हैं, ताकि पूरे मेंबर जो आपस में जोड़े गए हैं वो एक सिंगल यूनिट के रूप में काम करें, इसके लिए हम बीच बीच में क्या लगा देते हैं, टैकिंग रिवेट्स लगा देते हैं। समझ में आ रही बात? तो थ्योरेटिकली आपने ये समझ लिया कि Tension मेंबर का कहानी क्या है। Tension मेंबर में एरिया बदलता रहता है, एरिया को काट के जितना नेट एरिया बचता है उसका यूज करना है, और उससे रिलेटेड कुछ टर्म हो गए गसेट प्लेट, टैकिंग रिवेट और सिंगल यूनिट के रूप में काम करने के लिए ये यूज किए जाते हैं। सेपरेटर क्या है आप समझ गए।
तो I hope इसका इंट्रोडक्शन आपको दोनों का समझ में आया। अब अगली क्लास से हम लोग Tension मेंबर में जितने भी न्यूमेरिकल टर्मिनोलॉजी है उनको समझेंगे और नेट एरिया निकालना सीखेंगे। नेट एरिया निकालने में ही सारी प्रॉब्लम है, चार पांच टॉपिक हैं उसमें, सब पर नेट एरिया अलग अलग हुआ और सबके न्यूमेरिकल अलग अलग होंगे। तो उस लेक्चर को समझने के लिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो पर प्लीज़ जब भी आप कुछ अच्छा लगे बुरा लगे तो आप कमेंट्स डालिए ताकि मैं इम्प्रूव करता रहूँ। आप जितना ज़्यादा रिस्पॉन्स करते हैं उतना ज़्यादा मुझे पढ़ाने में मज़ा आता है। अब कोई कमेंट्स नहीं आते हैं तो फिर लगता है मैं दीवार को पढ़ा रहा हूँ, तो दीवार को पढ़ाऊँगा तो फिर आपको मुझे अच्छा नहीं लगेगा, मैं लेक्चर फिर क्या करूँगा, डिमोटिवेट हो जाऊँगा तो फिर बंद कर दूंगा। इसलिए प्लीज़ दोस्तों तक अपने वीडियो को पहुँचाइए। अगर आपको समझ में आ रहा है तो लगे रहिए। एग्जाम में आपको पास होने की जो लोग बात कर रहे हैं, मैं टॉप करने की बात कर रहा हूँ। आप अगर पूरा लेक्चर देख जाते हैं तो आपको टॉप कर जाएंगे, अगर पूरा आपने अच्छे से समझ लिया है और नोट्स पूरा पढ़ लिया है तो आप बेफिक्र रहिए अपने एग्जाम को लेकर के, मेरे ऊपर छोड़ दीजिए उसको, बिंदास रहिए, पढ़ते जाइए बस जितना पढ़ा रहा हूँ। तब तक के लिए नेक्स्ट लेक्चर का इंतजार करिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.